लेकिन हम यहाँ पर देख सकते हैं, पहले हमारी डायने पहले हमारी डायनेमिक रेंज देखिए आप कितनी थी, यहाँ कम थी, यहाँ कितनी ज़्यादा थी। अब ये वाली जो डायनेमिक रेंज है ना, ये ऑलमोस्ट उतनी ही रही है, लेकिन जो कम थी ना, आप देखिए vocal Rider ने उसको कितना बढ़ा दिया है, ज़मीन आसमान का फ़र्क आ गया है। एक बात मैं आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा, मेरे जितने भी ये एडवांस्ड म्यूज़िक प्रोडक्शन वाले जितने भी लेसन्स हैं ना, ये सारे लेसन मैं उन्हीं लोगों के लिए बना रहा हूँ जो बिल्कुल बिगनर हैं, ठीक है, बिल्कुल बिगनर हैं, उन्हीं लोगों के लिए मैं बना रहा हूँ, क्योंकि जो ऑलरेडी एडवांस्ड हैं, जो आप इंटरमीडिएट लेवल के हैं या आप अगर एडवांस लेवल के हैं तो ये बात आपको पता होंगी, ठीक है। आप चाहे तो मेरा वीडियो ही देख सकते हैं रुक के, अदरवाइज़ आप मूव कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं वीडियो को, ठीक है। तो ये जो टॉपिक है ना, ये उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है, उन्हीं बच्चों के लिए है जो कि बिल्कुल बिगनर हैं, फ्रेश हैं, अभी उन्होंने प्रोडक्शन करना सीखा है। तो धीरे धीरे मैं कोशिश करूँगा छोटे छोटे टॉपिक्स पे उनके लिए वीडियो बनाऊँ ताकि वो अपने प्रोडक्शन को और अच्छे से कर सकें। नमस्ते, मैं हूँ Noobda Producer और आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आपने हेडिंग देख ली होगी कि Advanced Compression. अब ये Advanced Compression क्या है, तो बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है और बिना देर किए हम जल्दी से इस टॉपिक को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक सैंपल दिखा देता हूँ यहाँ पर। ओके, सो ये हमारा एक सैंपल है, एक वोकल मैंने रिकॉर्ड कर ली है, हम इसको प्ले करते हैं। दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम तेरे ना। ओके, सो अगर आप ध्यान से देख रहे हैं तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो मेरी जो डायनेमिक रेंज है वो कम है, फिर एकदम से यहाँ मेरी डायनेमिक रेंज बहुत ज़्यादा हो गई है, फिर यहाँ कम है, फिर यहाँ ज़्यादा हो गई है। क्यों हो गई है? क्योंकि कुछ सिंगर्स ऐसे होते हैं जो सिंगिंग करते समय बार बार माइक से दूर हटते हैं या पास आ जाते हैं, आगे पीछे होते रहते हैं, एक प्रॉपर डिस्टेंस वो मेंटेन करके नहीं रखते हैं। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करेंगे, आप कहेंगे कि हम कंप्रेशन यूज़ कर लेते हैं, और बिल्कुल सही बात है, आप यूज़ भी कर सकते हैं। लेकिन एक बात आपको समझनी पड़ेगी कि रिकॉर्डिंग का स्ट्रक्चर कैसा है, क्या वो कंप्रेशन करने लायक है या नहीं, वो बात आपको समझनी पड़ेगी। अगर वो कंप्रेशन करने लायक नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं। मेरी समझ के हिसाब से ये जो अभी वोकल जो रिकॉर्ड हुई है ये कंप्रेशन के लायक नहीं है। रीज़न क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। जब आप अपनी वोकल को आप एक मिक्सर रैक के किसी भी चैनल में असाइन कर लेंगे। हम यहाँ असाइन कर लेते हैं नंबर वन पे।
दहल
पहले हम यहाँ पर देखते हैं ये कितने डेसिबल तक जा रहा है और जब हाई पीक्स जो आ रही है वो कितने डेसिबल तक जा रही है।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम।
ओके सॉरी, मैंने यहाँ फ्रूटी लिमिटर लगा रखा है, मैं इसको पहले बंद करता हूँ।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम।
ओके, अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो ये फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन डेसिबल से लेकर ये सिक्स डेसिबल तक जा रही है, माइनस सिक्स डेसिबल तक। ठीक है, लगभग इतना ज़्यादा इसमें डिफरेंस है डायनेमिक रेंज का दर। अगर हम करें Compression अगर हम करते हैं, बिल्कुल आपका कहना सही है, हम Compression भी कर सकते हैं। आप देखिए हम Compression करते हैं इसमें, हम क्या करेंगे, हम एक लिमिटर लेंगे, Compression में गए, यहाँ पर हम Compression ले लेते हैं टू हैश टू वन। ठीक है, चलिए।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम।
ओके, अभी आप ध्यान से देखिए, पहले फिफ्टीन टू सिक्स जा रहा था, minus fifteen to minus six तक जा रहा था। अभी देखिए
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम।
अभी अराउंड ये माइनस टेन डेसिबल तक जा रहा है। तो हम क्या करेंगे, आ, हम सोचेंगे कि हम यहाँ पर एक सीलिंग लगा देते हैं। चलिए हमने लगा दी है।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम।
ओके, तो अभी हमारी जो फिफ्टीन डेसिबल जो है, माइनस फिफ्टीन डेसिबल हमारी वो लिमिट हो गई है। ठीक है, आपका कहना है कि हमने अच्छे से Compression कर दिया है। हम गेन बढ़ा लेते हैं थोड़ा सा।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम।
ओके, तो फिफ्टीन पे वो है, हम देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़्यादा कैंप Compression हो रहा है। पर मैं आपको एक चीज़ बताऊं, हम हमारे वोकल की डायनेमिक रेंज का सत्यानाश कर रहे हैं। ओके, हम लोग क्या कर रहे हैं, हमारी जो वोकल रेंज है उसका सत्यानाश कर रहे हैं। वो क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जो हमने कंप्रेस किया है उस कंप्रेस करने की वजह से जो हमारे जो वोकल था उसका एक तो स्ट्रक्चर ख़राब हो गया है, है ना। वो मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ Advanced Compression. ठीक है, क्यों? क्योंकि Compression अप्लाई करने से पहले हमको देखना है कि हमारे पास में जो रॉ वोकल आई है उसका स्ट्रक्चर कैसा है, है ना। Compression अप्लाई करने से पहले हमको कुछ उसमें प्रोसेसिंग करनी है, क्या हम कर सकते हैं, वो ही सिखाना इस वीडियो का मेरा वेश विशेष उद्देश्य है, मतलब है, ठीक है। तो हाँ, हमारा जो ये इस तरीके के वोकल्स जब आपके पास में आते हैं जिसके अंदर आप देख रहे हैं कि जो सिंगर है उसके डायनेमिक रेंज में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव है और कंप्रेशन से वो स्टेबल नहीं हो सकता है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, अगर हम यहाँ से सीलिंग भी बढ़ा देंगे हम तो देखिए क्या होगा।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम, तेरे नाम पे मेरी ज़िंदगी।
तो भी वो माइनस थर्टीन फिफ्टीन डेसिबल तक जा रहा है, फिर हाईएस्ट सिक्स तक जा रहा है, ठीक है। तो अब काम की बात, हम क्या कर सकते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी आप ध्यान से देखना। ऐसे वोकल जब भी आपके पास आए, जब आपको लगे कि कंप्रेशन करने से जो उसका स्ट्रक्चर है या क्वालिटी है वो ख़राब हो रही है, हम क्या करेंगे, हमें यहाँ पर लेना है जिस भी स्लॉट के अंदर आपने जो अपना वोकल सैंपल है उसको असाइन कर रखा है, उस पर आपको क्या लेना है, आपको लेना है Patcher, ठीक है। यहाँ पर आप Patcher में जाएंगे, यहाँ पर आप प्रीसेट में जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको ले लेना है एक vocal Rider. ओके, अब vocal Rider क्या करेगा, तो देखिए राइडर, अगर हम सिर्फ अगर हम सिर्फ शब्द को ले राइडर, राइडर मतलब चलाने वाला है ना, बाइक राइडर होता है, हॉर्स राइडर होता है, ठीक है, राइडर चलाने वाला। यहाँ पर किसको चलाएगा, वोकल को। तो वोकल को ये कैसे चलाएगा, जहाँ भी आपकी जो कम हो रही है वॉल्यूम और जो हाई हो रही है, तो जो वॉल्यूम जो लो हो रही है ना उसको ये हाई के पास ले आएगा। अभी मैं आपको करके बताता हूँ कैसे। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है रेंज मैक्सिमम, मैक्स मतलब मैक्सिमम, आपको कितनी मैक्सिमम रेंज चाहिए, तो हम इसको बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे। रेंज मिनिमम, मिनिमम कितना आपका सैंपल है उसको, तो इसको तो कब सबसे कम ही रखना है, सबसे ऊपर रखना है बाय डिफ़ॉल्ट। आउटपुट वॉल्यूम, इसको अगर आप चाहें तो ज़्यादा कम कर सकते हैं, पर अच्छा होगा ना छेड़ें। हमको क्या करना है, सेंसिटिविटी कर देनी है फुल, ठीक है। उसके बाद में टारगेट, अब टारगेट हमको चाहिए कितना, आप चाहे तो हंड्रेड करके भी सैंपल निकाल सकते हैं। हम दो सैंपल निकाल लेंगे सिर्फ देखने के लिए कि कितना फ़र्क आता है। अभी हम क्या करते हैं, हमको लगभग इसको इतना कर देते हैं। उसके बाद क्या करना है, हमको इसको क्लोज़ कर देना है, ठीक है। अभी कुछ भी नहीं हुआ है, अब होगा क्या जादू।
Yeah, boy.
आपको पहले कंट्रोल दबा के इस सैंपल को कर लेना है सेलेक्ट, कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपको दबाना है control plus alt plus C. आपके सामने ये मीनू खुल जाएगा। आप अपने हिसाब से यहाँ पर जितना भी सैंपल चाहिए, अभी मैं थर्टी टू ले लेता हूँ, कुछ नहीं छेड़ेंगे हम, हम इसको कर लेंगे सेव, ठीक है। ये हमारा हो गया सेव और ये यहाँ पर ऑटोमेटिकली ऊपर आ गया है। यहाँ पर लिखा हुआ आ गया है कंसोलिडेटेड, ठीक है, यानी इसने अपना जादू दिखा दिया है।
अब आप ज़रा इस सैंपल को देखिए, ये जो सैंपल था ना ये अब ख़त्म हो चुका है, ये आप चलाएंगे भी ना ये चलेगा नहीं। आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली डिसअपेयर हो चुका है। लेकिन हम यहाँ पर देख सकते हैं पहले हमारी डायने पहले हमारी डायनेमिक रेंज देखिए आप कितनी थी, यहाँ कम थी, यहाँ कितनी ज़्यादा थी। अब ये वाली जो डायनेमिक रेंज है ना ये ऑलमोस्ट उतनी ही रही है, लेकिन जो कम थी ना आप देखिए vocal Rider ने उसको कितना बढ़ा दिया है, ज़मीन आसमान का फ़र्क आ गया है। हम सुनते हैं।
दहल
हाँ मैं यहाँ पर देखूँ, ओके मास्टर पे ये तो ठीक है।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम, तेरे नाम पे मेरी ज़िंदगी लिख दी मेरे हमदम, हाँ सीखा मैं।
ओके सो ऑलमोस्ट अभी ये ट्वेल्व टू सिक्स पर ही रह रहा है। तो एक तो हमारा बेनिफिट ये हो गया है कि हमारे जो ट्रांजिएंट थे है ना, जो डायनेमिक रेंज थी, आप देख सकते हैं कितना फ़र्क आ गया है। अब हम जाकर इसको आराम से हम इसको अब कंप्रेस करेंगे तो ये पहले से बहुत ही बढ़िया कंप्रेस होगा। अब हम जाके इसको अपने हिसाब से जैसे भी हम चाहें हम कंप्रेस कर सकते हैं।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम, तेरे नाम पे मेरी ज़िंदगी लिख दी मेरे हमदम, हाँ सीखा मैंने जीना जीना कैसे जीना। दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम, तेरे नाम।
अब आप यहाँ देखिए डायनेमिक रेंज का जो डिफरेंस है वो कितना रहा है, सिक्स टू नाइन। अब देखिए आराम से, हमने सीलिंग नहीं लगाई है। पहले हमको उस वॉल्यूम लेवल का जो उतार चढ़ाव था ना उसको कंट्रोल करने के लिए हमको सीलिंग का सहारा लेना पड़ गया था हमको, ठीक है। कंप्रेशन करने के बाद भी वॉल्यूम ऊपर जा रही थी। अभी हमने क्या करा, सीलिंग भी नहीं करी हमने, सीलिंग हमारी नॉर्मल है, इसको हम हटा भी दें कोई दिक्कत नहीं पड़ेगा। बिना कंप्रेशन के ये आप आ, आ, जो डायनेमिक रेंज है ना उसमें स्टेबिलिटी देखिए कितनी आ गई है।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम,
ठीक है, नाइन टू सिक्स। हम यहाँ पर थोड़े से सैचुरेशन अप्लाई कर देते हैं।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम।
तो ऑलमोस्ट हमारा जो एरिया है वो अभी नाइन और अभी सिक्स तक भी नहीं जा रहा है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम।
हाँ, बीच बीच में एक दो जगह पे जा रहा है, लेकिन आप देख सकते हैं कि डायनेमिक रेंज कितनी ज़्यादा इसकी कम हो गई है, ठीक है। और एक बार हम क्या करते हैं, हम उसको Patcher में जाके उसको हंड्रेड परसेंट करके देखते हैं टारगेट को। अब क्या होता है, हमने हंड्रेड परसेंट कर दिया है, इसको हम बंद कर देते हैं। ओके, सो हम एक बार फिर से प्रोसेस करते हैं और फिर से मैंने उस सैंपल को लोड कर लिया है, ठीक है। इसको मैं कर देता हूँ बंद, सॉरी इसको मैं करता हूँ बंद, इसको ऑन, ये नंबर वन में हमने असाइन किया है, ठीक है।
दहली
वापस हम Patcher में जाएंगे, इस बार मैं जो टारगेट है ये टारगेट मैं हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ, सेंसिटिविटी मेरी हंड्रेड परसेंट है, इसको बंद करते हैं। फिर से हम इसको कंट्रोल दबा के हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे, माउस का बटन दबा के control alt plus C start. तो स्टार्ट करते ही हमारा जो ये वाला है ये म्यूट हो चुका है, ख़त्म हो चुका है पूरा, और ये फिर से हमारा ये सैंपल यहाँ पर आ गया है, ठीक है। सो ये हमने ट्रायल किया था, ऑलमोस्ट कुछ ज़्यादा फ़र्क पड़ा नहीं है, लगभग लगभग आउटपुट सेम ही है, हल्का फुल्का थोड़े से ट्रांजिएंट जो हैं उनमें थोड़ा सा फ़र्क यहाँ पर दिख रहा है। हंड्रेड परसेंट करने से क्या हुआ है कि ये वाले जो ट्रांजिएंट है ना, ये भी आप देख सकते हैं थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ गए हैं। इसमें देखिए यहाँ नीचे कितना गैप है, है ना, इनकी जो वॉल्यूम है ना, ये वॉल्यूम बढ़ गई है। लेकिन फिर भी हम देख सकते हैं ओवरऑल जो हमारा जो जो डायनेमिक रेंज है वो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा कंट्रोल हो गई है। अदरवाइज़ हमारी पहले क्या डायनेमिक रेंज थी, हमारी डायनेमिक रेंज थी,
दहलीज द।
हमारी डायनेमिक रेंज आप देख ही सकते हैं, है ना, ठीक है। आप देख ही सकते हैं यहाँ कितना वो है, ऊपर कितना गैप है, आप देख रहे हैं यहाँ कितना गैप है, यहाँ कितना गैप है सैंपल में। इन्होंने देखो कितना ज़्यादा उसको एक लेवल करने की कोशिश की है, ये देखिए यहाँ पर, है ना। तो इस तरीके से क्या है, इसमें तो काफ़ी हद तक वो है, कंट्रोल है। तो दोस्तों कभी भी ऐसा सैंपल आपके पास में आ रहा है जिसके अंदर वोकल जो है वो थोड़ी सी अनइवन है, ऊपर नीचे है, माइक के पास में आ रहा है सिंगर गाते टाइम में, या दूर जा रहा है, वॉइस में अनबैलेंस है उसके, वॉइस में अनबैलेंस है उसके, तो कुछ नहीं करो, एक रैक के अंदर उसका सैंपल को डाल लो, आप Patcher पे आ जाओ, Patcher पे आके जो टारगेट है लगभग आप ये इतना रख लीजिए, ठीक है, लगभग 75% सेंसिटिविटी फुल कर दीजिए, बाकी कुछ मत छेड़िए और बाहर आ जाइए। उस सैंपल को आपको कंट्रोल दबा के लेफ़्ट माउस के बटन से सेलेक्ट करना है और जाके कंट्रोल ऑल्ट प्लस सी दबा देना है और उसको सेव कर देना है। तो वो ऑटोमेटिकली आपका जो पीक्स हैं, जो आपकी डायनेमिक रेंज है, वो थोड़ी सी इवन होने की कोशिश हो जाएगी, इवन उसको कर देगा। तो हमारे ये पहले ये हमारा बिना उसके सैंपल था, अब आप देखिए ये हमारा जो हमने vocal Rider का यूज़ करा है, Patcher का यूज़ करा है, उसके बाद में ये काफ़ी हद तक कंट्रोल हो गया है। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और इसी तरह से मैं आ, कुछ ऐसे टॉपिक्स जो ऑलरेडी यूट्यूब पे हैं लेकिन फिर भी मैं वो लाने की कोशिश करूँगा आपके लिए मेरी भाषा में, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि कुछ टीचर होते हैं, उनके समझाने का तरीका ऐसा होता है कि हमें समझ में नहीं आता चाहे वो कितना पढ़ा ले, और वहीं कई टीचर ऐसे होते हैं जो बिल्कुल आ, बड़ी मुश्किल से मुश्किल बातों को भी आसानी से समझा देते हैं। तो मैं कोशिश करता हूँ कि आ, मैं उस तरीके से आपके लिए लेसन्स बनाऊँ। ओके, तो वीडियो पसंद आया तो ज़रूर आप लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।